आज हम लोग बनाएंगे मटर की कचोरी जो हरी मटर आती है मांके प्रेश उसी की हम लोग कचोरी बनाएंगे इसके लिए हम लोग कुछे सामा करेंगे चीह हैं सबसे पहले तब हडी मटर ले ले तन्ले के लिए आप कोई भी वाइट ओयल ले थोड़ा सरसो तिल कियाओ की रिकॉर्मेंट है मैदा लगेगा सॉंप जो होती है वो और काला जिरा याना के कलोंजी नमक और हल्दी हींग और चार पाच आपका जो हडी मिर्च होती है वो और रालेंगे जो हरी मिर्च ने लिया था वो हरी मिर्च और यह हम और मिक्सर में भाएंगे Air पाचरल दभी, आप देख सकते हैं के हम लुगों पीश लिया है आउसे चोटरी तुकड़े में आप काट लीजेंगे और उसको अंदर दाल लिजेंगे और इसको मिक्सर में नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें साथ में एक चुक्की भर हींग एक चुक्की भर हींग और यहाँ पर मैं आपको एक सिक्रेट बताती हैं इस समय अपना इसी में डालें थोड़ी सी शक्कर और एक चमच के असपास जो जीरा पाउडर होता है वो जीरा पाउडर यह ऑप्शनल है अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं वरना स्किप करने लेकिन यह जीरा पाउडर डालने से मुझी लगता है कि इसका स्वाद थोड़ा सा ज्यादा अच्छा आता है हम लोग जला लेते हैं गैस और थोड़ा सा सरसो तेल उसमें हम लोग डालेंगे थोड़ा सा तेल हब डाल ले हमको बहुत ज्यादा तेल की अहां पर रिक्वार्मेंट नहीं है थोड़े सी तेल चीए अब देख सकते हैं कि तेल गरम हो चुकी है अब इसमें हम लोग डाल लेंगे थोड़ा सा सौप और थोड़ी सी काली मिर्च यहने के कराया था अब इसको अच्छे से क्रेटल कर लीजिए इसके बाद इसमें डाल लेंगे जो हम लोगों ने मसाला पीस के रखा हुआ था य अब देख सकते हैं इसका पानी को हम लोगों को पूरा शोक लेना है यह थोड़ा सा एड़ जाएगा तब तर हम लोगों इसको थोड़ा सा चलाते हुए रहना है और इस पर आप थोड़ा सा डाल लेंगे और इसको निलाले इसको लगातार चलाते हुए तक आईएगा वाना नीचे से यह पकड़ जाने का डर हुआ इसका मटर का जो कच्छा पंद हो थोड़ा सा दूर हो जाएगा इससे और यह एड़ जाएगा ताके आप बीस की स्टुफिंग जो है उसके लिए हम लोगों को यह तयार करने है प निकाल लेते हैं और इसको ठंड़ा खोलें देंगे आप नीकाल कि रखले हुए चला धो फ्लता होने दें जब तक यह थंड़ा हो रहा है इसको साईड में लुष तो नयाद को कि कपiquer की तस शुरकी परालो का उलां ल्मक और इसको अच्छे से मिला ले अब देख सकते हैं नमक अच्छे से मैदे में मिल गया है आप इसमें थोड़ आसा वाइट वायल डाले मयान के लिए और इसको अच्छे से मैदे में इस तरहा से मिलाते हुए पूरी आटे में या मैदे में आप मिला ले आप चाहिए चो मैदे के बदले आटे के अब ही इस्तमाल कर सकते हैं इसको बहुत अच्छे से मिलाईए गया आटे में अब देख सकते हैं आटा कैसे भूदरा हो गया है अब इसमें आप पानी डाले और गोथ ले आप देख सकते बादा कच्छे से उताई गए है यह आपका खाल इसको पंगा मित के लिए हम ठाद के, छौड़ देए यह रिजुख के लिए, एक बार हम लोग फिर से मैले को, थोरा सा इस थरा से पंछ दे के, और फिर इसका रोज़ आत लेंगे इस तरह से आठे की रोज़ आत ले उसमें डाले डाले आउड़ वैट वयल फ्राई करने के लिए और तेल को गरब होने दें आप देख सकते हैं तेल गरम हो चुकी umm, अम एक एक कर ते इससी तरह से लेंगे और इसमें थोरा से मै sécurité बड़त लेंगे और इसको अलके हाथेели आनि में फूरा अब देख सकते हैं कि यह दिला गई है और इसके अंदर आप इस तरह से स्पूर्ट को अंदर स्टफ करें और इसको उठा के चारो तरफ से बंद करने कि चारो तरफ से उठाते हैं इसको इस तरह से घुमा के बंद करने और इसको पल्टा के अब हल्के हाथों से इसको दबाए और फिर उपर से हल्का समयदा प्रेस लगा के अब हल्के हाथों से बिल इसको इसको बेलने बहुत हल्का पीडिएगा क्योंकि वन्ना यह पूर्ज आपने अंदर डला हुआ है वह बहाड़ा जाएगी तेल करन हो चुकी है और हम लोग इसको फ्राइड केंगे जब पहली बार आप तले तो यह वाला हिस्सा जो अपने बंद किया था वह उपर की तरफ रखिएगा दोनों तरफ के आपको इसको पेटके निगाल लाएगे जब इस तरह अच्छे से नाल होके यह प्राइग हो जाए उसके बाल इसको आप अलटके दूसरे तरह भी सेगे लेगे इसी तरह से बाकियों को भी सेख ले और अच्छे से निकाल के आप पर लेगे बाकियों की हुदों बाकियों के लेग इसी तरह सेख के लाएगे शेख के निकाल लेगे इस तरह से आप पल्टा ले और पल्टा के दोनों तरब इसी तरह से शेख के और निकाले बनके तयार है आपकी मटर की हरी मटर की पचोडिया आप देख सकते हैं मैं एक आपको निकालके बताती हैं यह बहुत सॉफ्ट है और खाने में भी बहुत स्वादिश्ट यह देखिए इस तरह से कचोड़ी के पूर आपके अंदर रहेगी और आप इसको हरी चटनी या फिर किसी और चीज़ के साथ भी आप परोज सकते हैं बनाईए और सबको खिलाईए और कमेंट में जरूर बताईएगा कैसी बनी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर जरूर करें जो भी नए विजिटर है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताके आगे के जो भ